म्यूचुअल फंड में जब हम लोग निवेश करते हैं तो मैं आपसे हमेशा बोलता हूं कि आपकी अमाउंट ऑफ द एसआईपी से भी ज़्यादा ज़रूरी है आपका टाइम होराइजन। यदि आप अपना एसआईपी का अमाउंट शुरू से बढ़ाकर चलना चाहते हो लेकिन उसको निवेश करना चाहते हो केवल 10 साल के लिए, और दूसरी तरफ यदि आपका एसआईपी का अमाउंट कम है लेकिन आप निवेश कर सकते हो 15 साल के लिए, 18 साल के लिए, तब इस कंपैरिजन में आपका भले ही दुगना एसआईपी का अमाउंट हो लेकिन जो लंबा चलेगा वही बड़ा पैसा क्रिएट कर पाएगा। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि जो आज का portfolioReview के लिए आया है तो पूरा कैलकुलेशन आपको करके दिखाऊंगा। लेकिन ये अपने पोर्टफोलियो का जो टाइम होराइजन है इनके पास, जैसे कि इन्होंने बताया कि Investment पीरियड 10 साल का है, तो यदि 10 साल को बढ़ाकर 13 साल तक कंटिन्यू कर लेते हैं तो जो इनका फाइनल कॉर्पस क्रिएट होने वाला है वो जस्ट डबल होगा, यानी कि 10 साल में जो होगा उससे दुगना होगा 13 साल के पीरियड में। तो आज का पोर्टफोलियो भेजा है मिस्टर प्रवीण देशमुख जी ने। ये बोल रहे हैं hello sir, I am doctor Praveen Deshmukh, age 47, portfolio of me and my wife. तो ये डॉक्टर प्रवीण देशमुख जी हैं, इन्होंने अपना और अपनी वाइफ का पोर्टफोलियो शेयर किया है, मेंबरशिप भी इन्होंने ज्वाइन की है। तो thank you so much for joining the membership of channel. ये दो डीमैट अकाउंट इनके हैं, वाइफ का और इनका होगा, उससे ही ये जो है म्यूचुअल फंड में डायरेक्ट प्लान में निवेश करते हैं। और जनवरी 2023 से इन्होंने अपने Investment की जो है जर्नी स्टार्ट की थी, ठीक है, रिसेंटली स्टार्ट किया है। 8 म्यूचुअल फंड की स्कीम में निवेश कर रहे हैं। एंड डेट दिसंबर 2032। देखिए कितना क्लियर कट इनको पता है पहले से कि गोल हमारा कब तक पूरा हमें चाहिए पैसा ये, ठीक है, 10 साल का गोल है इनका। तो बहुत अच्छी बात है, यदि आपका ऑब्जेक्टिव बहुत ज़्यादा क्लियर है तो इससे बहुत चीज़ें आसान हो जाती हैं। अब इनका पोर्टफोलियो इस प्रकार से है। नंबर 1 स्कीम कैनरा रोबेको स्मॉल कैप, डायरेक्ट प्लान तीन हज़ार रुपये के एसआईपी, और इसी के साथ पर्टिकुलर प्रत्येक स्कीम में इन्होंने अपना Investment पर स्टेप अप भी प्लान किया है। देखिए ईयरली स्टेप अप कर रहे हैं 10% का। उसके बाद सेकंड नंबर की स्कीम है कोटक इमर्जिंग इक्विटी फंड, दो हज़ार रुपये के एसआईपी, 15% का एनुअल स्टेप अप है, ठीक है। पराग पारेख फ्लेक्सी कैप दो हज़ार रुपये की एसआईपी, और जी हाफ ईयरली स्टेप अप है यहाँ पर 10% का। तो ये भी देखने वाली बात है, पहले तो ऊपर दो स्कीम इन्होंने ईयरली स्टेप अप प्लान किया है, लेकिन यहाँ पर पराग पारेख फ्लेक्सी कैप में इन्होंने हाफ ईयरली यानी कि हर 6 महीने बाद इनका जो है स्टेप अप 10% से बढ़ जाएगा। अब यदि आपको स्टेप अप एसआईपी में कैलकुलेशन कैसे होती है, क्योंकि मैक्सिमम लोगों को यहाँ पर कंफ्यूजन होता है कि स्टेप अप में जो परसेंटेज बढ़ती है, लेट्स से यदि आपने 10% से एज्यूम किया है तो 10% यदि 100 रुपीज़ से इनिशिएट करते हो तो 10 रुपये हो गया। तो लोग समझते हैं कि 10 रुपया यदि एनुअल है तो हर साल 10 रुपये उसमें ऐड होता जाएगा या फिर एक बार ऐड हो गया। ऐसा नहीं है, यदि पहले साल 110 हो गया तो उससे नेक्स्ट ईयर 110 रुपये पर 10% आपको देना पड़ेगा, उसके बाद जो अमाउंट कैलकुलेट होगा उस पर आपको 10% ऐड करके देना पड़ेगा। इसीलिए आपको जो एसआईपी का अमाउंट जो आप स्टेप अप कर रहे हो पहले से कैलकुलेट करके समझ लेना चाहिए, या फिर एक लिमिट अपर फिक्स कर देनी चाहिए। वो तो आप खैर बाद में भी अपनी एएमसी के साथ डिस्कस करके पता कर सकते हो कि कितना अमाउंट आपका एसआईपी का बढ़ रहा है, और हर महीने आपको पता लग ही जाएगा जब भी आपका एनुअली इंक्रीमेंट आएगा या हाफ ईयरली इंक्रीमेंट आएगा यहाँ पर स्टेप अप, ठीक है। नेक्स्ट स्कीम है इनकी निप्पॉन इंडिया स्मॉल कैप, जिसमें कि हजार रुपए की एसआईपी कर रहे हैं with yearly step up of 15%। इसके बाद इनकी Axis mid cap direct one thousand rupees की SIP with yearly step up of 15%, ठीक है।
नेक्स्ट है S B I Contra direct three thousand rupees की एसआईपी कर रहे हैं और इसमें ये जो एस बी I Contra में yearly step up of ten percent ही करेंगे, बहुत अच्छी बात है, यानी कर रहे हैं। मेरे एसेट इसके अंदर ये मेरे एसेट इमर्जिंग मैं इसको यहाँ पर काउंट करूंगा, कंसीडर करूंगा, जो कि large and mid cap category का म्यूचुअल फंड स्कीम है, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो है पच्चीस सौ रुपए की S I P yearly step up ten percent का रहेगा इसमें। इसके बाद लास्ट टेन का एट्थ नंबर की स्कीम जो है एक्सिस स्मॉल कैप डायरेक्ट दो हज़ार रुपए की एसआईपी और ईयरली नहीं है यहाँ पर, हाफ ईयरली टेन परसेंट का स्टेप अप है। तो दो स्कीम में इन्होंने जो है हाफ ईयरली जो है स्टेप अप और बाकी में जो है ईयरली स्टेप अप कर रहे हैं। आगे बोल रहे हैं कि total investment and corpus in ten years and twelve years, तो दस साल में या बारह साल में, आपने पहले ही बोल दिया कि बारह साल के आपका प्लान है कि बारह साल तक एक्सटेंड आप कर सकते हो, तो बहुत अच्छी बात है। इसलिए मैंने स्टार्टिंग में बोला था कि आप इसको केवल तीन साल यदि बढ़ा दोगे तो आपका कॉर्पस जस्ट डबल हो जाएगा, आपको देखने को मिलेगा। स्मॉल कैप की जो तीन स्कीम, मिड कैप तीन scheme, flexi cap one and SBI Contra one. तो पहले देख लेते हैं, थोड़ा सा रिव्यू स्कीम का कर लेते हैं। कैनरा रोबेको स्मॉल कैप ठीक है, मतलब नया फंड है, कोई ज्यादा पुराना नहीं हुआ है, इन अंडर फाइव ईयर्स की कैटेगरी में आता है, अच्छी स्कीम है, इसको आप कंटिन्यू कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। Nippon India small cap again performing fund है, हजार रुपए के एसआईपी, आपने अमाउंट जो है उसी प्रकार से डाइवर्सिफाई किया है। नई स्कीम को आपने ज़्यादा अपॉर्चुनिटी दी है और पुरानी जो स्कीम है हालांकि परफॉर्मिंग है लेकिन पोटेंशियल यहाँ पर as compare to Nippon India small cap Canara Robeco मुझे तो ज़्यादा लगता है और आपने सही डिसीजन लिया है। एक्सिस स्मॉल कैप अगेन अच्छी स्कीम है। Kotak emerging equity fund mid cap का अच्छा फंड है, मिड कैप कैटेगरी का, ये भी आपने सही सिलेक्शन किया। Parag Parikh flexi cap again in the category of flexi cap fund performing fund है, अच्छा है। पिछले डेढ़ दो साल या छह महीने की परफॉर्मेंस देखोगे नेगेटिव भी है और बहुत कम भी है, ठीक है। तो यहाँ पर देखकर हमें डरना नहीं है। जिन लोगों ने इसी पीरियड में निवेश किया है वो परेशान है कि ये तो परफॉर्म ही नहीं कर रहा, पराग पारिख फ्लेक्सी कैप तो बेकार हो गया, ऐसा नहीं है। अभी उसको परफॉर्म करने का टाइम तो दीजिए, अभी आपने स्टार्ट किया है। एक्सिस मिड कैप हजार रुपए के एस ये भी ठीक है। एस बी आई कॉन्ट्रा, अब ये वो स्कीम है जो कि इनको लगता है फंड मैनेजर को, यहाँ पर कोई डिसाइडेड नहीं है कि लार्ज कैप में करना है, स्मॉल कैप में या मिड कैप में। ये वैल्यू इन्वेस्टिंग एक तरीके से करते हैं। इनको लगता है कि ये वाले जो फंड की कैटेगरी है, स्टॉक्स हैं, अभी परफॉर्म नहीं कर रहे, लेकिन इनके अंदर बहुत अच्छा पोटेंशियल है, जब आगे आने वाले समय में एक दो साल में ये अच्छा परफॉर्म करेंगे। ये प्रिडिक्शन करते हैं इस प्रकार का कि अभी किसी किन्हीं कारणों से, वो अननोन भी हो सकते हैं, नोन भी हो सकते हैं, ठीक है। बेसिकली अननोन ज़्यादा रहते हैं, यदि नोन होंगे तो बहुत से लोग वहाँ से ये तो अवॉइड होंगे या फिर मार्केट को टाइम करने की कोशिश करेंगे। तो ऐसा नहीं है, ये फंड मैनेजर के ज्ञान पर काम करता है। तो लगभग ये फ्लेक्सी कैप और मिड कैप कैटेगरी में आपको रिटर्न मिल जाएंगे। यहाँ पे बहुत से फंड आपको मार्केट में ऐसे मिलेंगे जो कि सिमिलर लगभग रिटर्न देते रहते हैं, क्योंकि स्टॉक कहाँ से लेकर आएंगे, उनको भी अपने जो पोर्टफोलियो को बैलेंस करना होता है, प्लस स्टेबिलिटी भी देनी पड़ती है और रिटर्न बढ़ाने के लिए अलग से किसी कभी स्मॉल कैप और मिड कैप कैटेगरी के फंड भी जो है शामिल करने पड़ते हैं। तो ओवरऑल मेरे एसेट इमर्जिंग ये भी अच्छी स्कीम। तो आपके पोर्टफोलियो की आठ स्कीम है, दो लोगों का पोर्टफोलियो है, अच्छा है, कोई दिक्कत नहीं है, आप इसको कंटिन्यू कीजिए। अब सोलह हजार पांच सौ रुपए की मंथली एसआईपी आपकी जा रही है, साढ़े सोलह हजार रुपए की।
आपका टाइम पीरियड है दस साल का, इस पर लगभग एवरेज रिटर्न जो मिलने की उम्मीद है सत्रह परसेंट की है और आपका जो स्टेप अप है वो थर्टीन पॉइंट वन परसेंट से लगभग कैलकुलेट होगा, यानी कि तेरह परसेंट मोटा मोटा मान सकते हो कि सारे फंड स्कीम को मिलाकर लगभग इतना स्टेप अप आपका हो जाएगा। तो अगले यदि दस साल की बात करें तो इसमें जो आपका Investment मनी जाएगी आपकी जेब से वो जाएगी छत्तीस लाख पैंसठ हजार रुपया with thirteen point one percent of step up. तो आपकी जो पैसा जाएगा छत्तीस लाख पैंसठ हजार रुपये जाएगा और इस पर आपको रिटर्न मिलेगा लगभग चवालीस लाख अट्ठारह हजार रुपए और आपका कॉर्पस हो जाएगा अस्सी लाख तिरासी हजार रुपया, यानी कि एक करोड़ से कम रह गया। लेकिन फॉर योर इंफॉर्मेशन, यदि आप इसको बढ़ाते हो अगले तीन साल, जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि केवल तीन साल बढ़ाने से आपका जो है कॉर्पस डबल हो जाएगा, तो तीन साल यदि बढ़ा लेते हो आपकी जेब से जाएंगे उनसठ लाख सतहत्तर हजार रुपए, इस पर आपको रिटर्न मिलेगा एक करोड़ एक लाख रुपए, मोटा मोटा एक करोड़, तो आपका बनेगा एक करोड़ साठ लाख रुपया। उधर कितना बन रहा है आपका, लगभग अस्सी लाख रुपए आपके बन रहे हैं, ठीक है। तो अस्सी लाख से बढ़कर हो गया एक लाख साठ, जस्ट डबल हो गया केवल तीन साल बढ़ाने के लिए। टू बी एग्जैक्ट जो आपने बारह साल का पूछा था तो मैं उसका बताता हूं बारह साल में कितना हो जाएगा, ठीक है। तो बारह साल यदि आप इसको कंटिन्यू करते हो तो इक्यावन लाख दस हजार रुपए लगभग आपकी जेब से जाएंगे एज एन Investment मनी, ठीक है। इस पर आपको मिलेगा साढ़े सतहत्तर lakh, seventy seven point five two lakhs का आपको रिटर्न मिलेंगे और आपका कॉर्पस हो जाएगा one point two eight crore, एक करोड़ अट्ठाईस लाख रुपए का। तो एग्जैक्ट यदि मैं बोलूं तो आपको इसको तेरह साल के लिए मिनिमम कंटिन्यू कर लेना चाहिए। अच्छा, एक बार और दिखाता हूं आपको, पंद्रह साल का भी यहाँ पर आपको दिखाई देता हूं कि पंद्रह साल में क्या होता है। इसको मेंशन नहीं करूंगा, लेकिन जो एग्जैक्ट कैलकुलेशन है वो आपके साथ साझा कर रहा हूं। तो यदि आप इसको दस से पंद्रह साल चला लोगे तो यहाँ पर आपका फाइनल कॉर्पस लगभग दो करोड़ पैंतालीस लाख बनेगा। देखिए और कितना बढ़ गया, ढाई करोड़ के आसपास पहुंच गया केवल पांच साल बढ़ाने के लिए। इसीलिए मैं बोलता हूं जब आपका टाइम पीरियड हो जाता है आठ दस साल का, तो उसके बाद यदि आप एक एक साल भी आगे बढ़ते हो तो यहाँ पर मल्टीप्लीकेशन बहुत अच्छे से काम करता है, जो पावर ऑफ कंपाउंडिंग होती है ना, क्योंकि आपकी जो अमाउंट है यानी कि क्वांटिटी है यूनिट्स की वो लगातार बढ़ती रहती है, प्लस जो उनके एनएवी में एप्रिसिएशन मिलता है तो एक रुपए का भी एप्रिसिएशन, पॉइंट फाइव रुपीस का भी एप्रिसिएशन बहुत वैल्यू करता है उस समय, क्योंकि हमारे पास क्वांटिटी बहुत अच्छी खासी होगी होती है। एक तरफ तो हज़ार रुपए की क्वांटिटी यानी कि हज़ार की क्वांटिटी हो किसी के पास, दूसरी तरफ किसी के पास एक लाख की क्वांटिटी हो, तो यदि एक रुपया भी बढ़ेगा एनएवी में तो एक को तो हज़ार रुपये बढ़ के मिलने वाले हैं, दूसरा एक लाख रुपए तुरंत एक लाख, यही क्वांटिटी का मैटर होता है। तो आपको लंबे समय के लिए इन्वेस्टेड रहना चाहिए। मैं तो ये बोलूंगा कि एटलीस्ट फॉर थर्टीन ईयर्स और if possible then please continue for fifteen years, ठीक है। तो डॉक्टर देशमुख जी, उम्मीद करता हूं कि आपके सारे सवालों को जवाब शायद मिल गए होंगे। यदि कुछ आपको इसमें और क्वेरी है तो कमेंट कीजिए, मैं आपको कमेंट पर रिप्लाई कर दूंगा। और यदि किसी और को भी कोई क्वेरी है इस पोर्टफोलियो से रिगार्डिंग या फिर कोई और पोर्टफोलियो, तो कमेंट करके बताइए। मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।